Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं season one episode two cabinet of curiosities को एक्सप्लेन करूंगी। इसका मैंने एपिसोड वन कल ही एक्सप्लेन किया है और उसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगी, तो आप उसको भी देख लेना। जैसे कि मैंने उस वीडियो में आपको पहले ही बताया था कि इसमें आठ एपिसोड्स हैं और आठों एपिसोड अलग अलग लोगों ने डायरेक्ट करा है। तो इस वाले एपिसोड में देखना बनता है कि इस डायरेक्टर ने हमारे लिए क्या रखा है। और इस वाले पर्टिकुलर एपिसोड का नाम है graveyard rats. ये वाला जो पर्टिकुलर एपिसोड है ये भी डेल्टारो के इंट्रोडक्शन से स्टार्ट होता है, जहां हमारे हर एपिसोड के स्टार्टिंग में आते हैं होस्ट की तरह और एपिसोड के बारे में थोड़ा सा बताते हैं। ये वाला जो पर्टिकुलर एपिसोड है ये नाइनटीन हंड्रेड्स का दिखाया गया है हमें बैकग्राउंड, जो सेलम में है सेट। और हम पहले सीन से ही देख पाते हैं कि ये वाला जो एपिसोड है ये लिंगर ऑन नहीं करने वाला है, एकदम स्ट्रेट टू द पॉइंट आ जाता है। एपिसोड यहाँ पे शुरू होता है हमें दो ग्रेवयार्ड रॉबर्स को दिखाते हुए जो यहाँ पे रॉबरी कर रहे होते हैं उन ग्रेव्स की जिनको ऑलरेडी बरी कर दिया गया होता है, क्योंकि उनमें अलग अलग जूल्स होते हैं जिनको वो चुरा के बेच के पैसे कमा सकते हैं। इनको देख के लग रहा है कि ये लोग बहुत ज्यादा बड़े रॉबर्स तो नहीं है एज सच, क्योंकि इनको जो भी थोड़ा बहुत मिल जाता है चुराने को उससे वो कंटेंट लग रहे होते हैं। मगर जल्द ही इनका ये जो रॉबरी है वो बंद हो जाता है, क्योंकि ट्रीज के पीछे से एक आदमी आता है जिसके हाथ में गन होता है और वो उनको रोक देता है। वो आदमी अपने आप को इंट्रोड्यूस करता है बोल के कि उसका नाम मेसन है और वो स्टूवर्ड है ग्रेवयार्ड का। बेसिकली वो ग्रेवयार्ड का एक तरह से केयर टेकर है जिसको ड्यूटी पे रखा गया है पूरी सिक्योरिटी को देखने के लिए ग्रेव्स के। जैसे ही जो ग्रेव रॉबर्स हैं वो देखते हैं कि मेसन के हाथ में गन है, वो अपना सारा जितना भी जूल्स उन्होंने अब तक चुराया होता है वो तुरंत ही सरेंडर कर देते हैं उसको। जिसके बाद हम देख पाते हैं कि मेसन उनको लेक्चर कर रहा है इस चीज पे कि कैसे हमें रिस्पेक्टफुल रहना चाहिए मरे हुए लोगों को लेके, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग बैकबोन है ह्यूमन सिविलाइजेशन के डेड लोग, और वो लोग ऐसे चोरियां करके उनको बहुत ही ज्यादा डिग्रेड कर रहे हैं और अंडरमाइन भी कर रहे हैं जो बेसिक ह्यूमन वैल्यू के अगेंस्ट है। इसके बाद मेसन उनको एक वार्निंग देता है स्ट्रॉन्ग सी, जिसके बाद वो उनको जाने देता है, जिससे कि वो दोनों जो रॉबर्स हैं वो काफी ज्यादा रिलीव्ड लग रहे होते हैं। मगर ध्यान देने वाली बात यहाँ पे ये है कि मेसन भले ही देख के लग रहा है कि बहुत अच्छा इंसान है, केयर टेकर है ग्रेव्स का, तो वो उनका ध्यान रखेगा, मगर आप इस धोखे में मत आना, क्योंकि जैसे ही वो दोनों रॉबर्स वहां से चले जाते हैं वैसे ही हम मेसन को देख पाते हैं कि वो खुद ही ग्रेव्स के अंदर गया है जूल्स और वैल्यूएबल्स को ढूंढने के लिए जो उन रॉबर्स ने शायद पीछे छोड़ दिया हो। उसको एक कॉफिन के अंदर एक डेड बॉडी दिखती है जिसकी एक सोने का दांत है जिसको वो जबरदस्ती निकाल लेता है, मगर जब वो उसको देख रहा होता है तभी वो उसके हाथ से छूट के नीचे गिर जाता है और जब वो उसको निकालने की कोशिश कर रहा होता है वापस तभी एक चूहा आके उसके हाथ को काट लेता है, जिस वजह से वो इस प्रोसेस को ही गिव अप कर देता है। जल्दी हमें मालूम चलता है कि मेसन बस बातें बड़ी बड़ी करता है मगर एक्चुअली में वो कोई ढंग का इंसान है नहीं। जिसके बाद हम देख पाते हैं कि उसने जो भी वैल्यूएबल्स चुराए हैं ग्रेव्स में से वो एक आदमी के पास वो लेकर आता है। इस आदमी को देख के लग रहा है कि इसने मेसन को इंचार्ज रखा है सेमेटेरी को लेके और इस आदमी को सिर्फ और सिर्फ बिजनेस से मतलब है और किसी चीज से नहीं। उसको यहाँ पे जो भी रिटर्न्स मिल रहे होते हैं उसके उसको अच्छे खासे पैसे चाहिए होते हैं, मगर देख के लग रहा है कि मेसन ऐसा करने के लिए फेल हो जा रहा है बहुत ही टाइम से, क्योंकि मेसन के पास सिर्फ और सिर्फ वैल्यूएबल्स चुराना ग्रेव्स में से और उनकी जो भी वैल्यू मिल रही है उसको लेना ही उसका काम रह गया है पैसे कमाने का। वो आदमी यहाँ पे जो भी मेसन को मिला होता है उसको वो ऐसे ही छोड़ देता है और बोलता है कि उसके पास जो समय है बहुत ही ज्यादा जल्दी जल्दी निकल रहा है। बल्कि वो उल्टा यहाँ पे मेसन को धमकी भी देता है कि अगर उसने पैसे जल्दी नहीं लौटाए तो उसको पता होना चाहिए कि क्या हो सकता है उसके साथ। मेसन यहाँ पे उस आदमी को समझाने की कोशिश कर रहा होता है कि कैसे वहाँ पे ग्रेव्स में इतने सारे जो चूहे हैं वो एक तरह से प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं उसके लिए, मगर उस आदमी को देख के लग रहा है कि उसको इस एक्सक्यूज से ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ रहा, उसको सिर्फ और सिर्फ अपने पैसों से मतलब है। जिसके बाद वो आदमी मेसन को एक हफ्ता दे देता है सारे पैसे देने के लिए, और अगर उसने ऐसा नहीं किया एक हफ्ते के अंदर अंदर तो वो उसको उसी एक कॉफिन में डाल के गाड़ देगा। यहाँ देख के लग रहा है कि मेसन के पास अब कोई और चारा है नहीं, तो वो अपने एक पुराने दोस्त के पास जाता है जिसका नाम डूली है, जो यहाँ पे कॉर्नर ऑफिस में काम करता है। जिसके बाद वो मॉर्ग के डेड बॉडीज को एकदम ध्यान से देखता है और उसको उनमें कोई भी चीज वैल्यूएबल दिख नहीं रही होती। जैसे ही वो अपने सर्च को गिव अप करने वाला होता है तभी उसको एक रिसेंटली मरा हुआ आदमी मिलता है जो काफी ज्यादा अमीर हुआ करता था और उसका देखा जाए तो जितने भी दांत हैं उसके जो 80% दांत हैं वो सारे सोने के हैं। और जैसे ही वो उसके दांत बाहर निकालने वाला होता है तभी डूली आके उसको रोक देता है। वो यहाँ बोल रहा होता है कि वो आदमी जो मरा है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वेल्दी मर्चेंट है, तो उसके बॉडी के साथ अगर वो टैम्पर करेगा तो कॉर्नर इस बात को नोटिस कर सकता है। और वो मेसन को बोलता है कि वो एक दिन का और पेशेंस रखे जब तक कि वो उस आदमी को ग्रेवयार्ड में बरी नहीं कर दिया जाता। यहाँ पे मेसन को देख के लग रहा है कि अलग ही लेवल पे अच्छा लगने लग गया है जब वो रियलाइज करता है कि वो आदमी को साथ में गाड़ा जाएगा उसके एक स्वॉर्ड के साथ जो एक्चुअली किंग जॉर्ज ने खुद ही उसको दिया था। और यहाँ पे उसको लग रहा होता है कि अगर वो इस आदमी के ग्रेव को सक्सेसफुली चुरा पाएगा तो उसके जितने भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं और डेब्ट्स हैं सबको वो क्लियर कर देगा एक बार में। इसके बाद हमको मेसन को दिखाया जाता है जो अपने घर वापस आ गया है, जहाँ पे हमें उसके बारे में और ज्यादा पता चलता है डिटेल में। यहाँ देख के लग रहा है कि उसके पास कुछ खास काम है नहीं करने को, और जो ग्रेव्स को चुराने का उसका जो काम है वही एक उसके पास ऑप्शन है अपने मिजरी से बाहर निकलने के लिए। यहाँ पे उसको एक नाइटमेयर टाइप आता है प्रेमोनिशन, जहाँ पे उसको दिखाई देता है कि बहुत सारे चूहे उसके सीलिंग को तोड़ के उसके ऊपर गिरने लग गए हैं। जिसके बाद हमें अगले दिन का दिखाया जाता है जहाँ पे मेसन खड़े होके उसी मर्चेंट का जो लास्ट राइट्स हैं उनको वो ओवरसी कर रहा होता है जब उसको कॉफिन में डाला जा रहा होता है। वो यहाँ पे दुखी होने का भी नाटक कर रहा होता है बहुत ही अच्छे से, और यहाँ पे उस मर्चेंट की वाइफ को ये भी वो प्रॉमिस कर देता है कि उसका जो ग्रेव है उसका वो ख्याल रखेगा। मगर यहाँ पे देख के लग रहा है कि ग्रेव को खुदे हुए इतना टाइम हुआ ही नहीं है कि वो वापस से जाके उसको खोदने लग गया है ग्रेव में चोरी करने के लिए, जिससे कि जितना भी सामान उसमें वैल्यूएबल वाला है वो सब उसको निकाल सके। मगर जैसे ही वो कॉफिन को खोलता है तो वो शॉक हो जाता है देख के कि जो बॉडी है उसको अंदर कोई खींच के ड्रैग करके लेके जा रहा है डीपनेस में, और वो बेसिकली चूहे होते हैं जो उसके बॉडी को ड्रैग कर रहे होते हैं। वो यहाँ पे बॉडी को रोकने की कोशिश तो करता है उसके पैर पकड़ के, मगर एंड में उसके हाथ में सिर्फ बॉडी का जूता ही रह जाता है और जो रोडेंट्स हैं बेसिकली जो रैट्स हैं चूहे, वो उसकी बॉडी को अंदर लेकर चले ही जाते हैं।
यहाँ पे मेसन के पास कुछ ज्यादा चॉइस लग नहीं रही होती है, क्योंकि उसको मालूम है कि अगर उसने उस मर्चेंट की बॉडी को नहीं निकाला तो वो खुद भी मर सकता है, क्योंकि उसके पास पैसे नहीं होंगे डेप्ट को क्लियर करने के लिए। जिसके बाद वो डिसाइड करता है कि वो खुद ही उन टनल्स के अंदर जाएगा बॉडी से जूल्स को रिट्रीव करने के लिए। देख के लग रहा है कि ये जो टनल्स हैं वो एक्चुअली चूहों ने खोदे हुए हैं, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा डार्क है, नैरो है स्पेस में और बहुत ही अजीब से दिख रहे हैं। इनको देख के, मतलब कि इस पूरे एपिसोड को ही देख के आपको काफी ज्यादा क्लॉस्ट्रोफोबिक भी फील होने वाला है। वो बेयरली इन टनल्स के थ्रू फिट हो पा रहा होता है, फिर भी किसी तरह से वो अपना आगे जाने का रास्ता बना रहा होता है और उसके हाथ में दो चीज होती है, एक उसका पिस्टल और दूसरा उसका फ्लैश लाइट। वो यहाँ पे अपने डर का सामना करने की कोशिश कर रहा होता है, जो उसको क्लॉस्ट्रोफोबिया का डर होता है, मगर तब भी उसको ये नहीं मालूम कि उसकी जो ये पूरी जर्नी है वो बस अभी स्टार्ट ही हुई है और, और ज्यादा बुरी होने वाली है। कि तभी अचानक से बहुत ही सारे चूहे उसको दौड़ाने लग जाते हैं और जो मेसन है वो इनको देख के बहुत बुरी तरह से डर के अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा होता है। वो यहाँ पे डेस्परेट होके उनके तरफ गोली तो चलाता है, मगर उनको तो कोई फायदा नहीं होता, बल्कि उल्टा उसके पैर पे ही गोली लग जाती है। वो एकदम पेन और शॉक में होता है और अपने आप को एक कोने में उसने दबाया हुआ होता है कि तभी अचानक से वो देखता है कि उसके सामने एक बहुत ही बड़ा सा चूहा है जो ऑलमोस्ट उसके साइज का ही है, जो उसके पास आके उसको हल्का सा स्निफ भी करता है। यहाँ पे मेसन नहीं चाहता कि वो चूहा उस पर कुछ भी करे के अटैक करे, तो यहाँ वो अपनी सांस रोक के कोने में दुबका हुआ होता है। मगर तब भी जब वो चूहा उसके पास आता है तो मेसन उस पर गोली चलाता है, मगर वो चूहा उसको तब भी काट लेता है। जिसके बाद वो बहुत ज्यादा डेस्परेटली वहां से निकलने की कोशिश करने लग जाता है, मगर जो टनल का नेटवर्क है उसमें से एक टनल में वो नीचे जाके गिरता है जो बहुत ही ज्यादा डीप होता है। जब उसका ये फॉल एंड होता है तो हम देख पाते हैं कि वो किसी तरह के बड़े से हॉलवे में जाके रुका है, जो बेसिकली देख के लग रहा है कि ब्लैक चर्च टाइप चीज है, जहाँ पे काफी अजीब अजीब डाइटीज को लग रहा है कि पूजा किया जाता है उनका। वहां पे देख के लग रहा है ये भी कि बहुत सारे वहां पे कॉर्प्सेस पड़े हुए हैं, मगर जल्द ही मेसन का जो यहाँ पे डर है वो डिलाइट में बदल जाता है जब वो देखता है कि जो स्केलेटन्स हैं वहां पे उनके ऊपर अभी भी उनके जो वैल्यूएबल्स हैं और ज्वेलरीज हैं वो लगे हुए हैं। वो यहाँ पे काफी ज्यादा थैंकफुल हो रहा होता है कि उसको ये सब मिल गया है, क्योंकि क्यों नहीं मिलेगा, चूहे जितना इंसान को खा सकते हैं उनको वो ऑलरेडी खा चुके हैं, तो वो जूल्स का क्या ही करेंगे। इसके बाद वो जल्दी जल्दी जितने ज्वेलरी और वैल्यूएबल्स वहां होते हैं वो जल्दी जल्दी पकड़ के अपने हाथ में रखने लग जाता है। तभी वो अचानक से पीछे मुड़ के देखता है तो उसको दिखाई देता है कि वहां पे बहुत ही अजीब सा एक डाइटी है जिसके टेंटिकल्स हैं उसके फेस की जगह, और उस डाइटी के ऑपोजिट साइड में उसको एक डिवोटी दिखाई देता है जिसके हाथ फोल्डेड है, मगर वो जो डिवोटी है वो एक्चुअली में सड़ता हुआ कंकाल है। मगर इन सब चीजों को छोड़ के उसका ध्यान इस चीज पे जाता है कि जो डिवोटी है उसने अपने नेक पे एक गोल्ड का पेंडेंट पहना हुआ है।
जिसके बाद मेसन जाता है उस डिवोटी के ऊपर से उसको निकालने के लिए उस पेंडेंट को, और वो जैसे ही ऐसा करता है कि वो जो कॉर्प्स है वो जिंदा हो जाता है और उससे वो पेंडेंट वापस लेने की कोशिश करने लगता है। इस चीज को देख के मेसन काफी ज्यादा शॉक हो जाता है, मगर उसके हाथ में जितने भी ज्वेलरी और valuables होते हैं सबको लेके वो किसी तरह से वहां से निकलने का मैनेज कर रहा होता है। और वहां पे उल्टा देखा जाए तो जो ज़ॉम्बी जैसा दिखने वाला जो डिवोटी है, बेसिकली जो कॉर्प्स है, वो उसको दौड़ा भी रहा होता है, दौड़ा क्या रहा होता है, उसको फॉलो कर रहा होता है, मगर मेसन को देख के लग रहा है कि वो उससे ज्यादा स्पीड में है, इसलिए वो उससे बच के किसी तरह से निकल जाता है। और जैसे ही यहाँ पे मेसन को लग रहा होता है कि फाइनली वो बाहर निकलने ही वाला है कि वो जो बड़ा वाला चूहा है वो ऑपोजिट डायरेक्शन से उसके आ जाता है। अब यहाँ पे मेसन को देख के लग रहा है कि वो ट्रैप हो चुका है उन पैसेज वे में और उसको एस्केप करने का कोई भी जगह दिख नहीं रहा, मगर वो लकी यहाँ पे इसलिए हो जाता है क्योंकि वो गलती से ट्रिगर कर देता है एक लैंडस्लाइड को, और इसकी वजह से एक बड़ा सा पत्थर आके उस रॉडेंट के सर पे आके गिरता है और वो चूहा मारा जाता है। अच्छी बात यहाँ पे ये भी है कि वो जो डिवोटी का जो डेड बॉडी है वो भी किसी तरह से डेबरी जो होता है लैंडस्लाइड के वजह से उसके पीछे ही ट्रैप हो जाता है। जब यहाँ पे इतना डेस्परेट हो रहा होता है मेसन तो उस पूरे जर्नी के दौरान वो बहुत ही ज्यादा प्रे कर रहा होता है कि जब वो इस चीज से बाहर निकलेगा और उसका जैसे ही पूरा सेफ हो जाएगा वो, तो वो ये सब काम करना बंद कर देगा। मगर देख के लग रहा है कि जैसे मेसन की हरकतें हैं, क्या उसको इस चीज से रिडेम्पशन मिलने वाला है जब भी वो ना भगवान से मर्सी मांग रहा है अपने एक्शंस को लेके। उसको थोड़ा ही दूरी पे हल्का सा लाइट चमकता हुआ दिख रहा होता है और उसको लगता है कि टनल से बाहर निकलने का रास्ता उसको मिल गया है। वो किसी तरह से अपना स्ट्रगल कर करके उस लाइट तक पहुंचता तो है, मगर वो ये रियलाइज नहीं करता कि वो जो लाइट है वो एक्चुअली रिफ्लेक्ट हो रही है उसके खुद के टॉर्च से, क्योंकि वहां पे एक प्लाक रखा हुआ होता है और उस प्लाक पे लिखा होता है मे ही रेस्ट इन पीस। इतना स्ट्रगल करने के बावजूद भी हम देख पाते हैं कि मेसन बाहर तो निकला नहीं है, उल्टा एक कॉफिन में फंस गया है, क्योंकि हो सकता है कि उन चूहों ने उस कॉफिन में जो बॉडी थी उसको वो ड्रैग करके ले गए हों, इस वजह से वो कॉफिन खाली है जिसमें वो फंसा हुआ है। और ये देख के लग रहा है कि मेसन का वर्स्ट नाइटमेयर है। मगर यहाँ पे मेसन हेल्प के लिए चिल्ला तो रहा होता है, मगर कोई फायदा नहीं होता क्योंकि वो जो चूहे हैं वो जल्दी उसको अपना खाना बना लेते हैं जब वो उसके इनसाइड्स को खाने लगते हैं। इसके बाद हमें वापस से जो लास्ट सीन है वो फर्स्ट सीन पे लेकर आता है, जहाँ पे जो दो ग्रेव रॉबर्स हैं उन्होंने कॉफिन को खोला है और सरप्राइज हो जाते हैं देख के कि कॉफिन के अंदर जो बॉडी है वो मेसन की है। और और ज्यादा शौक उनको इस बात का लगता है कि वो जो बॉडी है वो एक्चुअली में चूहों ने अंदर से खा ली है पूरी तरह से, और उन्होंने एक तरह से उसके बॉडी के अंदर ही पैसेज वे बना दिया है जहां वो उसके मुंह से भी निकल रहे होते हैं और उसके बॉडी के अंदर ही मूव अराउंड भी कर रहे होते हैं। देखा जाए तो जैसे पहले वाले एपिसोड में हमारे पास निक का कैरेक्टर था, वैसे ही सिमिलर कैरेक्टर हमारे पास यहाँ पे मेसन का है। देखा जाए तो ये भी इसलिए है क्योंकि ग्रीड है जो बेसिकली लालच होता है वो किसी को भी मार सकता है, और यहाँ पे मेसन एक ऐसा कैरेक्टर है जिसके लिए जो व्यूअर्स हैं बहुत ज्यादा सॉरी फील करने वाले हैं नहीं। देखा जाए तो वो बुरा इंसान भी नहीं है, बट हो सकता है कि वो अपने प्रॉब्लम्स की वजह से उस सिचुएशन में फंसा हो, क्योंकि इस वाले एपिसोड में हमें lower strata of the society को बेसिकली एक तरह से दिखाया गया है कि वो कैसे फाइनेंशियली अपने प्रॉब्लम्स को डील करने का कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे जो क्रीचर्स हैं जो इस एपिसोड में दिखाए गए हैं उसकी बात कर लें तो पहले जो रैट का इफेक्ट है इसमें जो मेसन जितना ही बड़ा है साइज में, स्पेशली वो सारा जो सीन्स है वो बहुत ही अच्छे से दिखाया गया है और आप अपने ही बैठे बैठे ना अंदर स्किन आपकी क्रॉल करने लग जाएगी देख के कि हे भगवान हो क्या रहा है। यहाँ पे एक और चीज नोटिस कर सकते हैं हम उस रैट के बारे में कि उसकी जो फैंग्स हैं, बेसिकली जो उसके दांत हैं वो बहुत ही ज्यादा शार्प हैं। उसकी जो आईज है वो कॉन्स्टेंटली ग्लो कर रही होती हैं, जैसे कि रेबी हुआ हुआ हो उसको। मगर देखा जाए तो जो बड़ा वाला रैट है उसको मेसन दो बार आउटस्मार्ट तो कर देता है, मगर जो छोटे छोटे रैट्स हैं जो उस पर आगे गिरते हैं और उसको दौड़ाते हैं वो वाली चीज और ज्यादा एकदम स्क्वर्मी टाइप है। ऑल्सो अगर इतने सारे नंबर में एक साथ रैट्स आ जाते हैं तो वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं, क्योंकि उन्होंने एक बॉडी को अपना अंदर खींच लिया है तो ऑब्वियसली वो साथ में काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे। दूसरा जो क्रीचर है उसकी बात कर लें तो एक्चुअली वो डिवोटी नहीं है जिसके मुंह के जगह टेंटिकल्स हैं, बल्कि वो डिवोटी है जो एकदम ज़ॉम्बी जैसा है, अंदर कोई ऑर्गन्स नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस एक स्केलेटन है। और अगर आप ऐसे सिचुएशन में फंसे हुए होगे तो आपके लिए भी उस चीज को देखना काफी ज्यादा टेरिफाइंग होने वाला है। मगर अगर हम उस कॉर्प्स की बात करें तो उसको मेसन को एज सच मारने में कोई इंटरेस्ट दिख नहीं रहा होता है। बेसिकली उसको वो जो पीस ऑफ ज्वेलरी होती है वो पेंडेंट गोल्ड वाली, वो वापस लाने में इंटरेस्ट होता है बस। लास्ट में यहाँ पे हम मेसन की भी बात कर लेते हैं तो मेसन यहाँ पे निक की तरह बुरा आदमी नहीं है, बस वो डेस्परेशन है उसको सर्वाइव करने का किसी भी तरह से, क्योंकि हम ये चीज lower strata of the society के पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं। मोर ओवर इसमें जो सारी चीजें हैं वो मेटाफोरिकली रिप्रेजेंट करी गई हैं, जैसे कि उसका जो एक तरह से जो एक्शन है टुवर्ड्स द डेड पीपल, जो उनको बिल्कुल भी वो इज्जत नहीं देता है, या फिर वो सेंसलेसली जो एक्शंस कर रहा होता है जब वो टनल में फंस गया है, इन्हीं सब चीजों की वजह से वो इतना ट्रेजिकली मारा भी गया था एंड में। यहाँ पे कोई भी बोल सकता है कि जो ग्रेवयार्ड के अंदर जो चूहे थे उनकी वजह से वो एक्चुअली में मारा गया, बट ऐसा नहीं है। अगर वो कॉर्पसेस के जूल्स और valuables को चुराने के लिए नहीं जाता और इतना ग्रीडी नहीं होता तो वो उन टनल्स में नहीं फंसता, और जिसकी वजह से वो एंड में कॉफिन में भी फंसा और वो मारा भी गया। अगर आपको इस एपिसोड की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो then do like the video, subscribe to my channel, share it with your friends and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.